jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। कक्षा आठवीं, नौवीं, ग्यारहवीं परीक्षा जून में, अब तक मॉडल प्रश्न पत्र तय नहीं। Jharkhand में मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा के बाद जून में आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं की परीक्षा होनी तय है। बावजूद इसके अब तक मॉडल प्रश्न पत्र नहीं बना है। बता दें, छात्र छात्रा ऊहापोह में है कि तैयारी कैसे करें। आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं की परीक्षाएं भी ओएमआर सीट पर और उत्तर पुस्तिकाओं पर होगी। एक एक दिन ये परीक्षाएं होंगी। छात्रों को चालीस चालीस अंकों का ओएमआर सीट पर और चालीस चालीस अंकों का लिखित उत्तर देना होगा। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल इसका शेड्यूल जारी करेगी। आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं की परीक्षा के लिए केंद्र बनाए जा सकेंगे। मैट्रिक के परीक्षा केंद्रों पर नौवीं की और इंटरमीडिएट के परीक्षा केंद्र में ग्यारहवीं की परीक्षा होगी। सदमे में अमर शहीद तेलंगाना खड़िया का परिवार। अमर शहीद तेलंगाना खड़िया के पोते जोगिया खड़िया के निधन के महज एक सप्ताह के अंदर ही उनकी पत्नी पुनिया देवी का भी निधन हो गया। Ranchi के रिम्स में इलाज के दौरान आज रविवार को उन्होंने आखिरी सांस ली। बता दें, लंबे समय से पुनिया खड़िया बीमारियों से जूझ रही थी। उन्हें थायराइड और सांस की समस्या थी। वहीं अपने पति जोगिया खड़िया के निधन से भी वो बुरी तरह आहत थी। Ranchi डीसी का फर्जी व्हाट्सएप अकाउंट। साइबर अपराधियों ने Ranchi के उपायुक्त के नाम से फर्जी व्हाट्सएप अकाउंट बनाया है और इसके जरिए जिले के विभिन्न अधिकारियों का मैसेज कर रहे हैं। यह दूसरा मौका है जब Ranchi डीसी के नाम से सोशल मीडिया पर कोई फर्जी अकाउंट बनाया गया है। बता दें, इससे पहले साइबर अपराधियों ने फेसबुक पर भी Ranchi डीसी के नाम से फेसबुक आईडी बनाई थी। मोबाइल नंबर संतानवे अठारह जीरो छब्बीस नौ सौ अंठावन के जरिए व्हाट्सएप पर बनाए गए फर्जी अकाउंट की डीपी में बाकायदा Ranchi के डीसी छवि रंजन की तस्वीर भी लगी हुई है। Jharkhand के 230 प्लस टू स्कूलों में जल्द होगी लैब असिस्टेंट की नियुक्ति। Jharkhand के 230 प्लस टू स्कूलों में 690 प्रयोगशाला सहायक की नियुक्ति होगी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इसे लेकर तैयारियां पूरी कर ली है। आरक्षण रोस्टर क्लियर कर लिया गया है। विभाग ने नियुक्ति का प्रस्ताव कार्मिक को भेज दिया है। नियुक्ति के लिए Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग परीक्षा लेगा। कार्मिक विभाग की ओर से नियुक्ति की याचना आयोग को भेजी जाएगी। राज्य में वर्तमान में 635 प्लस टू स्कूल हैं। इसमें से 510 में पढ़ाई हो रही है, जबकि 125 स्कूलों में इस वर्ष से नामांकन लिया जाएगा।
Jharkhand मौसम 22 अप्रैल तक बादल। Jharkhand भीषण गर्मी के चपेट में है। कई जिलों में लू चल रही है। अस्पतालों में हीट वेव से पीड़ित मरीजों की संख्या बढ़ रही है। वहीं बच्चों और बुजुर्गों पर इसका ज़्यादा असर दिख रहा है। मौसम विभाग ने पूर्वानुमान किया है कि अगले पाँच दिनों तक राज्य के संथाल और कोल्हान वाले इलाके में कहीं कहीं आकाश में बादल छाए रह सकते हैं। वहीं हल्की बारिश भी हो सकती है। 22 अप्रैल तक राजधानी में आंशिक बादल छाए रह सकते हैं। सरजू राय का बन्ना गुप्ता पर पलटवार। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता और उनके मंत्री कोषांग के उनसठ कर्मियों को कोविड प्रोत्साहन राशि निकासी के लिए संचिका कोषागार भेजी गई थी, लेकिन 31 मार्च को रात 11 बजे के बाद सर्वर बंद हो गया, जिस कारण राशि लैप्स हो गई। यह जवाब विधायक व पूर्व मंत्री सरजू राय ने मंत्री बन्ना गुप्ता के सवाल पर पलटवार करते हुए दिया है। गिरिडीह में सड़क हादसा। गिरिडीह के जमुआ मुख्य मार्ग में देवरी थाना क्षेत्र के पतरवा गांव के पास हुई सड़क दुर्घटना में साइकिल सवार छात्र की मौत हो गई। दुर्घटना रविवार की सुबह आठ बजे की है। घटना के संबंध में मिली जानकारी के मुताबिक देवरी थाना क्षेत्र के परसान टांड पंचायत के पतरवा गांव में रामेश्वर दास का पुत्र प्रिंस कुमार चौदह वर्षीय चतरो से कोचिंग सेंटर में पढ़ाई कर साइकिल से वापस घर लौट रहा था। पीठ पर लोहे का हुक लगा बांस पर लटक कर भोक्ताओं ने दिखाई हठ भक्ति। सरायकेला खरसावां के कुचाई के गुड़गुदरी गांव में वार्षिक चड़क पूजा का आयोजन किया गया। गांव के शिव मंदिर के सामने भोक्ताओं ने चैत्र संक्रांति के मौके पर विधिवत पूजा अर्चना की। इसके पश्चात भोक्ताओं ने भगवान शिव के प्रति अपनी भक्ति व आस्था को प्रकट करते हुए गाजा डांड का आयोजन किया। इसमें भोक्ताओं के पीठ की चमड़ी में लोहे का हुक लगाकर 30 फीट ऊपर एक बांस के सहारे लटकाया जाता है। पंद्रह सदस्यीय छऊ नृत्य दल दिल्ली के लिए रवाना। राजकीय छऊ नृत्य कला केंद्र सरायकेला के निदेशक गुरु तपन कुमार पटनायक के नेतृत्व में शनिवार को पंद्रह सदस्यीय टीम दिल्ली के लिए रवाना हुई। यह नृत्य दल भारत सरकार के सांस्कृतिक मंत्रालय द्वारा दिल्ली के कमानी ऑडिटोरियम में आयोजित राष्ट्रीय स्तर के कार्यक्रम में हिस्सा लेगी, जहां स्थानीय कलाकारों द्वारा छऊ नृत्य का प्रदर्शन किया जाएगा। संगीत नाटक अकादमी के सौजन्य से आयोजित इस कार्यक्रम में सरायकेला नृत्य शैली के प्रसिद्ध नृत्य रात्रि हर पार्वती एवं नविक का प्रदर्शन किया जाएगा। बोकारो के तरबूज कोलकाता के बाजारों में चढ़ी। बोकारो के गोमियो प्रखंड में उपजा तरबूज की मिठास अब कोलकाता के बाजारों में चढ़ने लगी है। बता दें, ये मीठे तरबूज एक बंजर भूमि की पैदावार है, जिसके संचालक राजू महतो हैं, जो अभी बैंकिंग सेक्टर में कार्यरत हैं। इस काम अंजाम तक पहुंचने में उनकी पत्नी निशा रानी का भी बड़ा योगदान है, लेकिन ये सफ़र इतना आसान नहीं था। बता दें, इस काम को शुरू करने में काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ा।
पैंतालीस लाख रुपए के विवाद में हुई वार्ड पार्षद के पति की हत्या। वार्ड पार्षद पति सह जमीन कारोबारी फिरोज उर्फ रिंकू की हत्या के मामले में बिल्डर मुर्शिद संदेह के घेरे में है। पुलिस उसकी तलाश कर रही है। घटना के पीछे जमीन विवाद को वजह माना जा रहा है। पुलिस को जानकारी मिली है कि रिंकू की हत्या में 45 लाख का विवाद है। इस विवाद को भी केंद्र बिंदु मानकर पुलिस जांच में जुट गई है। सूचना मिली है कि एक विवादित जमीन को बिल्डर मुर्शिद ने खरीदा था। इस विवादित जमीन को खरीदने में रिंकू ने 45 लाख रुपए इन्वेस्ट किया था। खदान लीज मामला में मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देना पड़ सकता है। Jharkhand में कभी भी कुछ भी हो सकता है। कम से कम ताज़ा सियासी हालात तो यही बता रहे हैं। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन खदान लीज मामले में दोहरी सरकारी लाभ लेने और जन प्रतिनिधित्व कानून का उल्लंघन करने के मामले में चौतरफा घिर गए हैं। चाहे अनचाहे उनकी कुर्सी खतरे में है। सीएम पर अगर दोष साबित हुआ तो उन्हें मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देना पड़ सकता है। विधायक के पद से भी वे हटा दिए जाएंगे। ऐसे में Jharkhand सरकार बुरी तरह संकट में घिर जाएगी। झामुमो, कांग्रेस और राजद गठबंधन को मुख्यमंत्री के लिए नया चेहरा तलाशना होगा। Ranchi में मिठाई दुकान में लगी भीषण आग। Ranchi के सिंह मोड़ स्थित तपन स्वीट्स में भीषण आग लग गई। आग सुबह करीब चार बजे लगी थी। आग की लपटें ऊंची उठती रही और धू धू कर जलती रही। आगलगी से पूरा दुकान जलकर राख हो गया। आगलगी के दौरान वहां अफरा तफरी मची रही। दुकान के स्टाफ दुकान के ऊपरी तले में सोए थे। आग लगने के बाद वे किसी तरह भागकर अपनी जान बचाए। हालांकि पूरा दुकान जलकर राख हो गया है। हीमोफीलिया खून से जुड़ी जेनेटिक समस्या। हीमोफीलिया खून से जुड़ी समस्या है जो जेनेटिक होती है। हर साल 17 अप्रैल का दिन इस समस्या को समर्पित है। वर्ल्ड हीमोफीलिया डे यानी विश्व हीमोफीलिया दिवस को मनाने का मकसद लोगों को इस खतरनाक समस्या के बारे में जागरूक करना है। बता दें, जब शरीर में कुछ खास प्रोटीन की कमी हो जाती है तब ये समस्या होती है। हीमोफीलिया दो प्रकार के होते हैं। इसमें हीमोफीलिया ए में फैक्टर आठ की कमी हो जाती है, वही हीमोफीलिया बी में फैक्टर नौ की कमी हो जाती है। खून का थक्का जमने के लिए खून में दोनों फैक्टर का होना जरूरी है। अन्नपूर्णा देवी का राजकीय अतिथि का दर्जा खत्म। Jharkhand सरकार ने केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी के राजकीय अतिथि का दर्जा वापस ले लिया है। इस संबंध में मंत्रिमंडल निगरानी एवं समन्वय विभाग द्वारा शनिवार की रात पत्र जारी किया गया। इसमें कहा गया है कि चूंकि प्रदेश में पंचायत चुनाव की घोषणा हो चुकी है और आदर्श चुनाव आचार संहिता प्रभावी है, ऐसे में उन्हें राजकीय अतिथि घोषित नहीं किया जा सकता। उनके अनुसार सुविधाएं एवं प्रोटोकॉल उपलब्ध कराया जाना भी संभव नहीं है। धन्यवाद।